परिचय बच्चों, हमने देखा है कि एक त्रिभुज में छह मापें, तीन भुजाएं और तीन कोड होते हैं, लेकिन एक त्रिभुज की रचना के लिए हमें तीन मापों की आविशक्ता होती है. हम S.A.S., A.S.A., S.S.S.S. और R.H.S. स्वयम सिध्धियों की सहायता से त्रिभुज का निर्मान कर सकते हैं. अब यह प्रश्न उठता है कि क्या एक अद्वितिये चार भुजाओं वाली बंद आकरिती जिसे चत्रभुज कहते हैं, इसकी रचना के लिए चार मापें परियाप्त होंगी? क्यूंकि एक चत्रभुज में आठ मापें होती हैं, इसलिए एक चत्रभुज के निर्मान के लिए हमें कम से कम पाँच मापें के आथ होनी चाहिए. उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. एक चतर भुच की रचना करना, एक वर्ग की रचना करना, रचना, एक चतर भुच की रचना जब चारों भुचाओं और एक विकर्ण की लंबाई ग्यात हो, माली जिये की दिये गए माप हैं, AB बराबर 4.5 cm, BC बराबर 5.6 cm, CD बराबर 5.9 cm, DA बराबर 5.2 cm, और विकर्ण AC बराबर 6.8 cm, चतर भुच की रचना के लिए हम दो त्रिभुचों ADC और ABC की रचना कर सकते हैं, क, ADC त्रिभुच की रचना, एक, DC बराबर 5.9 cm खींचिये, 2. C को केंदर मान कर 6.8 cm त्रिज्जा के साथ एक चाप खींचिये, 3. D को केंदर मान कर 5.2 cm त्रिज्जा के साथ पहले चाप को बिंदू A पर प्रतिच्छेत करता हुआ, एक और चाप खींचिये, 4. C, A और D, A को मिलाइए, 3. A, B, C की रचना कीचिये, 5. C को केंदर मान कर 5.6 cm त्रिज्जा के साथ एक दूसरी तरफ एक और चाप खींचिये, 6. A को केंदर मान कर 4.5 cm त्रिज्जा के साथ एक और चाप खींचिये, जो पहले चाप को बिंदू B पर प्रतिच्छेत करें, 7. C, B और A, B को मिला दीजिये, इस प्रकार अभीष्ट चदरभुज A, B, C, D प्राप्थ हुआ, जब तीन भुजाएं और दोनों विकण की लंबाई दी हो, एक चतरभुज की रचना कीजिये, जिसमें A, B बराबर 5 cm, B, C बराबर 7 cm, A, D बराबर 4 cm, और विकण A, C बराबर 9 cm, और विकण B, D बराबर 6 cm है, चरण, क, A, B बराबर 5 cm खीचिये, ख, A और B केंदर के सापेक्ष, क्रमशाह 4 cm और 6 cm त्रिच्चाएं हैं, दोनों के अनुदिश ऐसे चाप खीचिये, जो एक दूसरे को बिंदू D पर काटते हों, ग, A, D और B, C को मिला दीजिये, D, C को भी मिला दीजिये, A, B, C, D एक अभीष्ट चतरभुज है, रचना, ऐसे चतरभुज की रचना करना, जिसकी तीन भुजाएं और दो विकर्ण ग्याथ हों, मान लिजिये की भुजाओं की लंबाई, A, D बराबर 4.2 cm, D, C बराबर 6.5 cm, C, B बराबर 5.8 cm है, और विकर्णों की लंबाई, C, A, बराबर 6.9 cm, B, D बराबर 7.2 cm है, चतरभुज की रचना के लिए, हमें दो त्रिभुजों, B, C, D और A, C, D की रचना करनी होगी, 1. B, C, D की रचना, 2. D को केंद्र मान कर 7.2 cm त्रिज्या के साथ एक चाप खीचिये, 3. C को केंद्र मान कर 5.8 cm, त्रिज्या के साथ एक और चाप खीचिये, जो पहले चाप को बिंदू B पर प्रतिछेत करें, 4. C, B और D, B को मिला दीजिये, B, C, D की रचना होगी, 5. C को केंद्र मान कर 6.9 cm त्रिज्या के साथ एक और चाप खीचिये, 7. C, A और D, A को मिला दीजिये, 8. A, B को मिला दीजिये, इस प्रकार A, B, C, D अभीज्ट चत्रभुज हैं, जिसके विकर्ण A, C और B, D हैं। दो आसन भुजाओं और तीन कोणों की माप दी हो। चत्रभुज की रचना कीजिये, जिसमें A, B बराबर 7 cm, A, D बराबर 4 cm, कोण A बराबर 70 degree, कोण B बराबर 50 degree, और कोण C बराबर 140 degree है। यदि हमें कोण D ग्याद ना हो, तो हम इस चत्रभुज की रचना नहीं कर सकते हैं। हम कोण D ग्याद कर सकते हैं। कोण D बराबर 360 degree, घटा कोश्टक में कोण A जमा कोण B जमा कोण C बराबर 360 degree, घटा कोश्टक में 70 जमा 50 जमा 140, बराबर 100 degree, चरण, एक, एक रेखा खंड A B बराबर 7 cm खीचिये, कोण मापी की सहायता से कोण A 70 degree का बनाईए, दो, एक केंद्र मान कर 4 cm त्रिज्या लेकर रेखा खंड को प्रतिच्छेद करता हुआ एक चाप खीचिये, 3. B पर 50 degree का एक कोण बनाईए, 4. D पर कोण मापी की सहायता से 100 degree का एक कोण बनाईए, इन कोणों की भुजाओं को बिंदू C पर मिलने दीजिये, A, B, C, D अभीष्ट चत्रभुज है, रचना, ऐसे चत्रभुज की रचना करना जिसके तीन कोण और दो सम्मिलित भुजाएती हों, मान लिजिये की दिये गाई कोण A बराबर 75 degree, कोण D बराबर 68 degree, कोण C बराबर 85 degree हैं, और दी गई भुजाएं, A, D बराबर 6.1 cm, D, C बराबर 7.5 cm हैं, यहां भी हम दो त्रिभुजों में इसका विभाजन किये बिना ही चत्रभुज की रचना कर सकते हैं, A, D बराबर 6.1 cm की रचना कीजिये, D पर कोण A, D, X बराबर 68 degree बनाईए, D को केंद्र मान कर 7.5 cm त्रिज्या के माप से किरण D, X बर D, C बराबर 7.5 cm काटिये, A पर कोण D, A, Y बराबर 75 degree बनाईए, C पर कोण D, C, Z बराबर 85 degree बनाईए, मान लीजिये कि A, Y और C, Z एक दूसरे को बिन्दू B पर प्रतिछेत करते हैं, A, B, C, D अभीज्ट चत्रभुज है, तीन फुजाएं और दो सम्मिलित कोण दिये हों, चत्रभुज A, B, C, D की रचना करना, जिसमें A, B बराबर 5 cm, A, D बराबर 4 cm, B, C बराबर 6 cm, और कोण A बराबर 100 degree हैं, चरण, A, B बराबर 5 cm खीचिए, A पर 100 degree और 120 degree का कोण बनाईए, A, D पर 4 cm और B, C पर 6 cm माप पर निशान लगाईए, C, D को मिला दीजिए, A, B, C, D अभीज्ट चत्रभुज हैं, रचना ऐसे चत्रभुज की रचना जिसकी तीन भुजाएं और दो समलित को उण दिये हों, माल लिजिए कि दी गई A, D बराबर 5.6 cm, D, C बराबर 6.2 cm, C, B बराबर 4.9 cm भुजाएं हैं, और कोण D, 108 टिगरी, कोण C, बराबर 120 टिगरी कोण हैं, इस इस्थिती में हमें दो त्रिभुजों की रचना करके चत्रभुज की रचना करने की आविशक्ता नहीं है, D, C बराबर 6.2 cm खीचिए, D पर कोण C, D, X बराबर 108 टिगरी बनाएगे, D को केंद्र मानकर 5.6 cm त्रिज्या के साथ किरण D, X पर D, A बराबर 5.6 cm जाप काटिए, C को केंद्र मानकर 4.9 cm त्रिज्या के साथ किरण C, Y पर C, B बराबर 4.9 cm चाप काटिए, A, B को मिलाएगे, A, B, C, D अभीश्ट चत्रभुज है, विशेश चत्रभुज वर्गों की रचना 5 cm भुजा के एक वर्ग की रचना हम जानते हैं कि वर्ग की सभी भुजाएं लंबाई में समान होती हैं, और सभी कोण समकोण होते हैं, ग्यात है एक भुजा बराबर 5 cm, चरण, क, बिन्दू A पर कोण मापी या कमपास और रूलर की साहता से एक समकोण बनाईए, ख, कमपास को 5 cm खोलिए और वर्ग की एक दूसरे से समकोण परिस्थित भुजाएं, A, B और A, D काट लीचिए, ग, B को केंद्र मान कर उसी तरिज्या का एक चाप खीचिए, ग, D को केंद्र मान कर इसी तरिज्या का एक चाप खीचिए, जो पिछले चाप को प्रतिछेत करता हो, D, वर्ग की रचना के लिए जहां दूनों चाप मिलते हैं, उस बिंदू, C को, A, B और A, D के सिरों, B और D से मिला दीजिए, A, B, C, D अभीष्ट वर्ग है, सारांच आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं, हमें एक चतरभुच की रचना कर सकते हैं, यदि हमें ग्यात हो, चार भुजाएं और एक विकन, दो आसन्य भुजाएं और तीन कोण, तीन भुजाएं और दो विकन, तीन भुजाएं और दो समलित कोण, वर्ग की रचना के लिए हमें सिर्फ एक भुजा की लंबाई ग्यात होनी चाहिए